नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका Mission MPPSC Warrior के Daily Current Affairs प्रोग्राम में। मैं हूं जितेंद्र झा और आज है 10 अक्टूबर। खबरों की शुरुआत करते हैं। कन्याकुमारी लौंग को मिला जीआई टैग। कन्याकुमारी की जो लौंग है उसको जीआई टैग प्रदान कर दिया गया है। जानते हैं इसके बारे में कि हाल ही में तमिलनाडु के कन्याकुमारी लौंग को भौगोलिक संकेतक यानी जीआई टैग दिया गया है। यह राज्य की प्रमुख मसाला फसलों में से एक है और पहाड़ी क्षेत्रों में इसको उगाया जाता है। इसे इसके खाद्य उपयोग और औषधीय गुण के लिए जाना जाता है। कन्याकुमारी लौंग अपनी समृद्ध सुगंधित तेल सामग्री के लिए भी जानी जाती है। यह विशेष लौंग की प्रजातियों में तेलों का प्रतिशत उच्च रहता है, लगभग 19 से 21 परसेंट। उच्च वाष्पशील तेलों की उपस्थिति के कारण इस लौंग को चिकित्सा, दवा, इत्र उद्योग में उपयोग के लिए पसंद किया जाता है। साथियों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक और शेयर कीजिए। अगली खबर का रुख करते हैं। मध्य प्रदेश की प्रसिद्धि ने सिल्वर मेडल हाल ही में जीत लिया है। आपको बता दें कि पेरू के लीमा में चल रही शूटिंग की जूनियर वर्ल्ड चैंपियनशिप में भोपाल की बेटी प्रसिद्धि महंत ने सिल्वर मेडल जीता है। 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन जूनियर महिला में गोल्ड मेडल के लिए प्रसिद्धि का मुकाबला यूएसए की खिलाड़ी से था। कुछ ही पॉइंट से वह गोल्ड जीतने से चूक गईं, लेकिन देश के लिए सिल्वर मेडल जीतने में कामयाब रहीं। और अगली खबर का रुख करते हैं कि विश्व डाक दिवस 2021 मनाया गया है। आपको बता दें कि हर साल 9 अक्टूबर को विश्व डाक दिवस के रूप में मनाया जाता है। यह दिवस यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन की स्थापना की वर्षगांठ पर मनाया जाता है। इस वर्ष इसकी थीम थी इनोवेट टू रिकवर। थीम आपको याद रखना है, इनोवेट टू रिकवर, ये इस वर्ष की थीम है। और ये भी याद रखना है कि ये प्रतिवर्ष 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। इसके उद्देश्य के बारे में जान लेते हैं कि इसका उद्देश्य क्या होता है, क्यों मनाते हैं। इस दिवस का मनाने का उद्देश्य देशों के सामाजिक आर्थिक विकास में और हमारे दैनिक जीवन में डाक क्षेत्र के महत्व के बारे में जागरूकता को बढ़ाना है, इसलिए डाक दिवस 9 अक्टूबर को मनाया जाता है। अगली खबर का रुख करते हैं कि गांव में देश का पहला 5G trial testing Airtel ने 3500 मेगाहर्ट्ज़ कैपेसिटी वाले स्पेक्ट्रम की है और 4G के मुकाबले यह 10 गुना तेज एयरटेल कंपनी ने भारत के गांव में भी 5G trial शुरू कर दिया है। कंपनी ने बताया कि यह ट्रायल वह दिल्ली एनसीआर के आउटर में स्थित भाईपुर ब्रह्मानंद गांव में चल रही है। एयरटेल यह ट्रायल एरिक्सन कंपनी के साथ मिलकर कर रही है। यह ऐसा पहली बार भारत में किया गया है कि किसी कंपनी ने गांव में भी 5G का ट्रायल शुरू किया है। तो आपको गांव याद रखना है, भाईपुर ब्रह्मानंद गांव है दिल्ली एनसीआर। अगली खबर का रुख करते हैं कि हाल ही में जिमेक्स समुद्री अभ्यास का आयोजन किया गया है। जानते हैं जिमेक्स के बारे में। ठीक, जापान और भारत के बीच द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास जिमेक्स का आयोजन किया गया है। यह अभ्यास का पांचवा संस्करण था जो 6 से 8 अक्टूबर के बीच अरब सागर में आयोजित किया गया। अभ्यास में जापान की मैरीटाइम सेल्फ डिफेंस फोर्स और भारतीय नौसेना के जहाज़ों और विमानों ने इसमें भाग लिया है। तो आपको याद रखना है कि किसके बीच होता है, भारत और जापान के बीच। इसके बारे में और जान लेते हैं कि भारत की ओर से अभ्यास में शामिल प्रमुख स्वदेशी guided missile destroyer INS Kochi और guided missile frigate INS Teg. इसमें आईएनएस कोची और आईएनएस तेग को हमको याद रखना है। अब जापान की तरफ से कौन-कौन से शामिल हुए हैं वो देख लेते हैं कि जापान की तरफ से शामिल हैं Izumo class helicopter carrier Kaga, guided missile destroyer Murasame. तो इसमें इजुमो और मुरासामे को हमको याद रखना है। अगली खबर का रुख करते हैं। फोर्ब्स ने जारी किया भारतीय अमीरों की लिस्ट। फोर्ब्स ने टॉप 100 अमीरों की दौलत की लिस्ट जारी कर दी गई है और आपको बता दें कि इसमें मुकेश अंबानी चौदहवें साल टॉप पर रहे हैं और गौतम अडानी इसमें दूसरे स्थान पर काबिज हैं। फोर्ब्स इंडिया ने इस साल के लिए भारत के 100 शीर्ष अमीरों की सूची जारी कर दी है। इस सूची में चौदहवें साल मुकेश अंबानी लगातार टॉप पर हैं और दूसरे साल गौतम अडानी इसमें दूसरे नंबर पर बने हुए हैं। इस लिस्ट में छह महिलाओं के भी नाम हैं, जिनमें सबसे ऊपर हैं सावित्री जिंदल। इसमें टॉप देख सकते हैं आप, Mukesh Ambani Reliance Industry, Gautam Adani Adani group, Shiv Nadar HCL, Radhakrishnan Damani Avenue Supermart, Cyrus Poonawalla Serum, Lakshmi Mittal Arcelor Mittal, Savitri Jindal OP Jindal group, Uday Kotak Kotak Mahindra, Pallonji Mistry Shapoorji और कुमार बिरला शामिल हैं। एयर इंडिया खरीद समझौता हाल ही में संपन्न हुआ है। आइए जान लेते हैं डिटेल्स में इसके बारे में।
हाल ही में घाटे में चल रही विमानन कंपनी एयर इंडिया की बिक्री पर सरकार ने मोहर लगा दी है। इस कंपनी का अधिग्रहण टाटा सन्स की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक कंपनी टेलेक्स प्राइवेट ने किया है। टाटा ने यह करार अट्ठारह हजार करोड़ की बोली लगाकर पूरा किया है। तो आपको इसमें टेलेक्स प्राइवेट का नाम याद रखना है, जो कि पूछा जा सकता है, और टाटा सन्स की पूर्ण स्वामित्व वाली कंपनी है टेलेक्स प्राइवेट, और इसकी डील हुई है अठारह हजार करोड़ की। इस खरीद के समझौते के पूरे होने के बाद अब टाटा के पास देश में तीन एयरलाइंस हो गई हैं। इससे पहले विस्तारा और एयर एशिया इंडिया भी उसके पास, टाटा के पास थी। इस समझौते के बाद एयर इंडिया की सहायक कंपनी एयर इंडिया एक्सप्रेस का भी मालिकाना हक टाटा सन्स को मिलेगा। आपको बता दें कि इस बार सरकार ने एयर इंडिया की अपनी सौ फीसदी हिस्सेदारी बिक्री पर रखी थी, मतलब पूरा हंड्रेड परसेंट शेयर अब टाटा के हो गए हैं। इसके घाटे को कम करने के लिए साल 2007 में इसे इंडियन एयरलाइंस के साथ मिला दिया गया था। इसके बावजूद भी यह, इसके बाद भी इसकी लाभ की स्थिति में ना आ सकी। 2001 में इसे बेचने का प्रयास किया गया पर सरकार इसमें असफल रही। आपको और बता देते हैं इसके बारे में कि इस घाटे को कम करने में जो हुई थी उसमें 2001 में 14% हिस्सेदारी और जबकि 2018 में छिहत्तर परसेंट हिस्सेदारी बेचने के लिए रखी गई थी। एयर इंडिया का निजीकरण बाजारों और वैश्विक निवेशकों के स्पष्ट संकेत देता है कि सरकार के पास सुधारों के लिए दृढ़ राजनीतिक इच्छा शक्ति है। आपको बता दें, एयर इंडिया की शुरुआत 1932 में टाटा ग्रुप द्वारा ही की गई थी और इसको बाद में सरकार ने अधिग्रहण कर लिया था। अगली खबर का रुख करते हैं कि डेनमार्क की प्रधानमंत्री हैं जो आजकल भारत के दौरे पर हैं और इनका नाम है फ्रेडरिकसेन, जो कि प्रधानमंत्री मोदी को दुनिया को प्रेरित करने वाला बताया है। इन्होंने ये तीन दिन की यात्रा पर आई हैं। इन्होंने इन्होंने राजघाट पहुंची हैं और महात्मा गांधी को श्रद्धांजलि भी अर्पित की है। डेनिश पीएम ने दौरे से दोनों देशों के संबंध मजबूत होने की उम्मीद जताई जा रही है। आपको बता दें, इन्होंने प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को दुनिया को प्रेरित करने वाला बताया है। मां कामाख्या देवी, जो एकमात्र शक्तिपीठ जिसे महापीठ का दर्जा दिया गया है, यहाँ नौ नहीं सोलह दिन का दुर्गा उत्सव होता है और देवी की मूर्ति नहीं कुंवारी कन्याओं की यहाँ पूजा होती है, इसलिए यह चर्चा का विषय बना हुआ है। कामाख्या देवी मंदिर के बारे में हम डिटेल्स में जान लेते हैं क्योंकि आने लायक क्वेश्चन है। नीलांचल की पहाड़ियों पर स्थित कामाख्या देवी मंदिर में दुर्गा पूजा उत्सव शुरू हो गया है। यहाँ महास्नान के साथ ही पंचगव्य के साथ देवताओं का अनुष्ठान होता है। भैंस, बकरी, कबूतर, मछली की बलि देने के साथ ही लौकी, कद्दू व गन्ने यहाँ पर चढ़ाए जाते हैं।
और देवी को प्रसन्न करने का प्रयास किया जाता है। यानी यह उत्सव नौ दिन की जगह सोलह दिन चलता है। पहले दिन में चंडी पाठ शुरू होता है। नवरात्रि में दुर्गा पूजा के साथ ही कुंवारी पूजा शुरू होती है। कुंवारी पूजा यहाँ की जाने वाली सभी प्रमुख पूजाओं का एक अभिन्न अंग है। कुमारी पूजा देवी काली द्वारा कोलासुर की हत्या की याद दिलाती है और कोलासुर हत्या की याद दिलाने के कारण ही यहाँ पर कुंवारी पूजा देवी की जाती है। आप हमसे जुड़े, आप सभी का धन्यवाद। ऐसे ही जुड़े रहिए और हमारे channel mission MPPSC warrior को सब्सक्राइब कीजिए। हम फिर मिलते हैं और कुछ अच्छी खबरों के साथ। धन्यवाद।